Welcome to Pankaj commerce classes. आप सभी MPTET GRADE -1 Commerce के सभी एस्पिरेंट्स का हमारे Practice Set-1 में स्वागत है। आइए हम स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, पुस्तपालन की दोहरा लेखा प्रणाली का आविष्कार किसने किया? Who invented the double entry system of book keeping? देखिए ऑप्शन में A Pickles, B Lucas Pacioli, C Bartleby Boy, D Carter. तो देखिए पुस्तपालन की दोहरा लेखा प्रणाली का जो आविष्कार किसने किया था, ये क्वेश्चन है, तो ये ल्यूकस पैसियोली ने किया था सन चौदह सौ चौरानबे ईस्वी में। इटली के वेनिस सिटी में रहने वाले पुस-, ल्यूकस पैसियोली ने एक बुक लिखी थी और उस बुक का नाम था डी कंप्यूटिसेट स्क्रिप्चराइज। तो जो राइटर हैं उनका नाम क्या है, बी, और ऑप्शन इसका राइट है वो है बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है, लेखांकन सूचनाओं के उपयोगकर्ताओं में शामिल है। तो लेखांकन, अ, लेखांकन सूचनाओं के उपयोगकर्ताओं में कौन शामिल? तो उपयोगकर्ता का मतलब यूजर्स। देखिए फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन यूजर इंक्लूड, तो इसमें कौन-कौन से है? जब फाइनेंशियल अकाउंट बनते हैं तो उनके यूजर्स कौन-कौन से हैं? तो ऑप्शन देखिए, अंशधारीगण, सरकार, लेनदार, उपर्युक्त सभी, share holder, government, creditors, all of the above. तो जो भी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स इनके ये सारे यूजर्स हैं। आप कह सकते हो जो भी स्टेक होल्डर है, यानी कि जिनका भी इंटरेस्ट उस कंपनी फर्म बिजनेस में है, वो सारे के सारे ही स्टेटमेंट यानी कि फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन के यूजर्स हैं। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा डी, दैट इज उपर्युक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, स्वामीगत कोष के अलावा संस्था के दायित्वों को कहा जाता है। The obligation of an enterprise other than owners fund are as. Balance sheet में अगर आप देखेंगे तो स्वामीगत कोष यानी कि कैपिटल होती है, ये ओनर्स फंड होती है, उसके अलावा जो कुछ भी ऑब्लिगेशन होता है ये इंटरनल ऑब्लिगेशन होता है। जो स्वामीगत कोष है, पूंजी है, ये इंटरनल लायबिलिटी है, और एक्सटर्नल लायबिलिटी होती है वो भी एक लायबिलिटी होती है। तो यहाँ पे पूछा गया कि स्वामीगत, स्वामीगत कोष के अलावा संस्था के दायित्वों को कहा जाता है, तो यहाँ पे ऑप्शन देखिए, संपत्ति यानी कि असेट, बी दायित्व, सी पूंजी, कैपिटल, डी इनमें से कोई नहीं, डी नन ऑफ दीज। तो इसका जो राइट आंसर है वो है बी, यानी कि उसको क्या कहा जाता है, लायबिलिटीज कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चालू व्यापार की धारणा के अनुसार व्यावसायिक इकाई अस्तित्व में रहेंगी। According to going concern concept the business entity will be in existence. Option देखिए, ए अनिश्चित काल तक यानी कि इंडिफिनिट पीरियड, बी स्थायी रूप में परमानेंटली, सी अस्थायी रूप में टेम्परेरी, डी निश्चित काल तक डिफिनिट पीरियड। तो देखिए जो हमारा गोइंग कंसर्न है ये एजम्पशन है, फंडामेंटल एजम्पशन। फंडामेंटल एजम्पशन यानी कि डिस्क्लोजर ऑफ अकाउंटिंग पॉलिसीज के तहत जो फंडामेंटल एजम्पशन उनमें से एक है गोइंग कंसर्न। इसका मतलब होता है कि जो व्यापार चल रहा है वो लंबे समय तक अनिश्चित काल तक चलता ही रहेगा। तो जो इसका राइट आंसर है वो होगा ए, That is indefinite period. वो संकल्पना जिसके अनुसार व्यावसायिक इकाई को निकट भविष्य में ना तो बेचा जाएगा तथा ना ही उसका परिसमापन होगा कहलाती है। A concept that a business enterprise will not be sold or liquidated in near future is known as. तो ऑप्शन में देखिए सतत व्यापार, आर्थिक इकाई, सी मौद्रिक इकाई, डी इनमें से कोई नहीं, going concern, economic entity, monetary unit, D none of these. तो देखिए ये गोइंग कंसर्न ही ऐसा कॉन्सेप्ट जिसके तहत इस चीज़ का एजम्पशन होता है कि नियर फ्यूचर में ना तो व्यापार बंद होगा और ना ही ये बेचा जाएगा। तो राइट आंसर हो जाएगा ए, दैट इज सतत व्यापार यानी कि गोइंग कंसर्न। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, छूट पर प्रावधान का सृजन निम्न अवधारणा के अनुसार किया जाता, provision of discount is made due to the concept of. तो देखिए ऑप्शन ए है रूढ़िवादिता। रूढ़िवादिता क्या होता है? कंजर्वेटिज्म। रूढ़िवादिता का मतलब कि ऐसी परंपराएं प्रथाएं जो कि चली आ रही हैं, जिसमें से डिस्क्लोजर आप अकाउंटिंग पॉलिसीज में कि ये भी है कि जैसे कुछ चीज़ें हैं हमने मान के चलते हैं, हमारा अकाउंटिंग स्टैंडर्ड वन क्या कहता है कि अगर आपको लगता है कि कुछ एक्सपेंसेज या लॉसेज हो सकते तो उनके लिए प्रोविजन करिए, लेकिन इनकम अगर हो सकती लेकिन हुई नहीं तो उसको रिकॉग्नाइज ना करिए। ये एक एग्जाम्पल है रूढ़िवादिता का। दूसरा मिलान, मैचिंग कॉन्सेप्ट होता है। मैचिंग कॉन्सेप्ट में एक साल के खर्चे और एक साल के इनकम के जो मैच करते हैं उनमें डिफरेंसेज को लेकर के हम प्रॉफिट और लॉस का पता लगाते हैं, जो कि फाइनल अकाउंट में आप देखते हो। तो ये मैचिंग कॉन्सेप्ट का एक एग्जाम्पल। अब यहाँ पे कहा गया कि छूट पर प्रावधान का सृजन निम्न अवधारणा के अनुसार किया जाता है। तो इसका जो ऑप्शंस है A conservative, B matching, C both and A and B और डी मटेरियलिटी यानी कि सारता। तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ए, दैट इज ये रूढ़िवादिता यानी कि कंजर्वेटिज्म प्रिंसिपल के तहत ही होता है। नेक्स्ट है रोकड़ प्रवाह विवरण है। जो कैश फ्लो स्टेटमेंट है वो किस अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के थ्रू बनाया जाता है? कैश फ्लो स्टेटमेंट ऑप्शन देखिए A S six, B A S ten, C A S three, D A S two. तो देखिए यहाँ पे जो राइट आंसर हो जाएगा वो है अकाउंटिंग स्टैंडर्ड थ्री यानी कि सी के तहत, ये सी ऑप्शन है के तहत अकाउंटिंग स्टैंडर्ड थ्री के तहत ही कैश फ्लो स्टेटमेंट प्रिपेयर किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है विक्रय बही में अवलेखन प्रविष्टि के लिए प्रयोग किया जाने वाला मूल प्रलेख। The source document और voucher use for recording entries in sales book. देखिए सोर्स डॉक्यूमेंट का मतलब कि जो भी सेल्स किया गया है तो उसको कहाँ से फाइंड आउट करेंगे, कहाँ से पता चलेगा कि ये सेल्स हुआ था, तो सोर्स डॉक्यूमेंट उसका क्या है, है ना, मूल प्रलेख क्या। तो ऑप्शन देखिए बीजक पाया यानी कि इनवॉइस रिसीव्ड, बी बीजक भेजा यानी कि इनवॉइस सेंट आउट, सी जमा की चिट्ठी credit note sent out, D नाम की चिट्ठी डेबिट नोट।
तो देखिए यहाँ पर जब सेल्स करते हैं तो हम किसी को क्या देते हैं, रिसिप्ट देते हैं, यानी कि इनवॉइस जो है वो हम देते हैं। और जब हम खुद परचेज करते हैं तो इनवॉइस रिसीव करते हैं। अब यहाँ पे अगर ऑप्शन में देखेंगे तो यहाँ पे बी ऑप्शन आपका राइट है, इनवॉइस सेंट आउट, यानी कि बी ऑप्शन बीजक भेजा गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अदत्त व्यय। अदत्त व्यय क्या है, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस क्या है, कहते हैं पूंजी में कमी लाता है, बी दायित्व में वृद्धि करता है, दोनों इनमें से कोई नहीं। रिड्यूसेस कैपिटल, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस क्या करेगा, रिड्यूस करेगा कैपिटल को, इंक्रीज करेगा लाइबिलिटीज का, सी बोथ करेगा, डी नन ऑफ this. तो जो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो बी होगा, इससे लाइबिलिटी इंक्रीज हो जाती है और इसे बैलेंस शीट की लाइबिलिटी साइड में दिखाया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, शुद्ध संपत्तियों पर क्या प्रभाव पड़ेगा, देनदार पचास हजार से प्राप्त होता है। अब बताइएगा जरा, what is the effect on the net asset if cash received from debtors is fifty thousand. देखिए डेटर्स क्या है, करंट असेट है, और कैश क्या है, दोनों करंट असेट वो भी है। अब डेटर के जब रियलाइजेशन हो जाते हैं, यानी उससे वसूली हो जाता है, तो वसूली में क्या होगा, कैश। तो एक कैश, एक, एक, अ, करंट असेट डेटर जो कि कम हो रही और सेम अमाउंट से एक करंट असेट जो कि कैश है वो बढ़ रही है, तो नेट इफेक्ट तो जीरो हो जाएगा ना, उसमें कोई इंपैक्ट नहीं रह जाएगा। तो ऑप्शन देखिए, बढ़ जाता है यानी इंक्रीजेस, घट जाता है यानी डिक्रीज, सी कोई परिवर्तन नहीं, नो चेंज, और डी है इनमें से कोई नहीं, नन ऑफ दी। तो राइट आंसर हमारा होगा C, that is no change. Next question है असमाप्त व्यय यानी कि अनएक्सपायर्ड इंश्योरेंस, अनएक्सपायर्ड एक्सपेंस आप कह सकते हो, ये क्या है, वास्तविक खाता है, रियल अकाउंट, बी नाम मात्र खाता नॉमिनल अकाउंट, सी व्यक्तिगत खाता पर्सनल अकाउंट, डी प्रतिनिधि, प्रतिनिधि व्यक्तिगत खाता रिप्रेजेंटेटिव पर्सनल अकाउंट। तो अनएक्सपायर्ड व्यय एक्सपेंसेस जो है वो किसी जिस ईयर में खर्च किए जाते हैं उस साल में ही फायदा नहीं देते हैं, यानी कि उसके बाद वाले अकाउंटिंग पीरियड के लिए, अ, बेनिफिट देते हैं। और ये एक एग्जाम्पल है प्रतिनिधि व्यक्ति खाता यानी कि representative personal account, D is the right answer. Next question देखिए, रोजनामचा में लेन देन का लेखा करने की प्रक्रिया को कहते हैं the process of recording transaction in a general terms as. Option देखिए निक्षेपण यानी कि कास्टिंग, बी रोजनामचाकरण यानी जर्नलाइजिंग, सी अभिलेखन यानी कि पोस्टिंग, डी खतौनी यानी रिकॉर्डिंग। तो देखिए जो प्रोसेस ऑफ रिकॉर्डिंग ट्रांजैक्शन इसको जर्नलाइजिंग बोलते हैं, B is the right answer, रोजनामचाकरण। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दान के लिए दिया गया माल किस खाते के अंतर्गत आएगा? तो दान के लिए जो दिएंगे वो माल वो कहाँ से कम करेगा, परचेज से ही तो कम करेगा। ऑप्शन देखिए, to which account would be entered goods even in charity, given in charity. Option देखिए विक्रय खाता, बी क्रय खाता, सी रोकड़ खाता, डी कोई खाता नहीं। Sales account, B purchases account, C cash account, D no account. तो right option will be purchases account, B is the right answer. Next question देखिए, खुदरा रोकड़ बही पेटी कैश बुक का जो बैलेंस होता है वो कौन सा पूछा गया है कि the balance of petty cash book is क्या है वो। ऑप्शन देखिए, क्या चालू संपत्ति है, करंट असेट है, बी दायित्व है, कोई लायबिलिटी है, सी क्रय है, एन एक्सपेंस है, डी आय है, इनकम है। तो जो कैश का बैलेंस है, पेटी कैश का बैलेंस हो या कैश बुक का बैलेंस हो, ये सब जो बैलेंस इसका होता है ये असेट ही शो करता है और ये करंट असेट शो कर रहा है। तो यहाँ पर ऑप्शन हो जाएगा चालू संपत्ति एक करंट असेट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, त्रिस्तंभीय स्तंभीय रोकड़ बुक में बही में उभय पक्ष प्रविष्टि कब जन्म लेती? In the three column cash book when does contra entry. Contra entry का मतलब कि ट्रांजैक्शन हो कैश से बैंक का या बैंक से हो कैश का। तो ऑप्शन देखिए कहां से, बैंक से रोकड़ को निकालना withdrawal of cash from bank. General entry क्या हो जाएगी? Cash account debit to bank. दूसरा लेनदारों को भुगतान कर, भुगतान करेंगे तो इसमें देखिए जनरल एंट्री क्या हो जाए, creditor account debit to bank. Bank से रोकड़ निजी उपयोग हेतु निकालना, तो जरा ध्यान दीजिएगा इसकी जनरल एंट्री क्या हो जाएगी, drawing account debit to bank हो जाएगी। अब जब drawing account debit to bank होगी एंट्री तो उसमें कैश और बैंक तो आई नहीं, और उपरोक्त सभी कह रहे हैं। तो देखिए कौन सी ऐसी जनरल एंट्री जिसमें कि कैश और बैंक आ रही डेबिट क्रेडिट दोनों में, तो यहां पर देखिए बैंक से रोकड़ को निकालना, withdrawal of cash from bank, तो एंट्री क्या हो जाती है cash account debit to bank, यहां पर कंट्रा एंट्री होगी। राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, ए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, विक्रय बही में लिखा जाता है, in sales book record is made, क्या लिखते हैं? माल का विक्रय सेल ऑफ गुड्स, बी सभी उधार विक्रय ऑल क्रेडिट सेल्स, सी सभी नगद विक्रय ऑल कैश सेल्स, डी माल का सभी उधार विक्रय all credit sales of goods. तो देखिए क्रेडिट सेल्स लिखा हुआ, लेकिन उससे अच्छा ऑप्शन अगर देखेंगे तो क्या दिख रहा है कि all credit sales of goods, क्योंकि सेल्स बुक में क्रेडिट सेल्स नहीं, क्रेडिट सेल्स ऑफ गुड्स होता है लिखा जाता है। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा डी, यानी कि माल का सभी उधार विक्रय। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किसी खाता के शेष को जानने की प्रक्रिया को कहते हैं, the process of finding out the balance of account is called. Option देखिए, एक खतौनी पोस्टिंग कहते हैं, बी योग करना टोटलिंग कहते हैं, सी समायोजन एडजस्टमेंट कहते हैं, डी शेष निकालना बैलेंस। किसी भी खाता यानी कि लेजर अकाउंट के जब बैलेंसेज निकालते हैं ना तो उसे क्या कहते हैं, बैलेंसिंग कहते हैं। और राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, डी राइट ऑप्शन होगा शेष निकालना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जब ग्राहक की रोकड़ पुस्तक के बैंक खाते का शेष डेबिट बाकी दिखाता हो तो बैंक की पुस्तकों में ग्राहक का खाता निश्चय ही दिखाया दिखाई देना चाहिए। देखिए where the bank account in the cash book of customer shows a debit balance. अब देखिए कैश बुक में बैंक का जो बैंक बैलेंस दिखाएगा, बैंक का एक अलग कॉलम होता है कैश बुक में, तो उसमें अगर डेबिट बैलेंस दिखा रहा है तो कह रहे हैं पासबुक में कौन सा अकाउंट दिखाएगा। तो देखिए ऑप्शन देखिए, the customers account in the passbook must generally show. Option देखिए जमा शेष यानी कि क्रेडिट बैलेंस, बी नाम शेष नेट बैलेंस, डी सी शुद्ध शेष डेबिट बैलेंस, डी इनमें से कोई नहीं, नन ऑफ these. तो देखिए जो इसका राइट आंसर होगा वो हो जाएगा option A, that is credit balance. अब हम इसको आपको जमा शेष, देखिए क्या होता है कि हमारे जो बैंक में हमारी कैश बुक में जो अमाउंट शेष रिवील करता है वो हमारे लिए असेट होता है, और बैंक में जो पैसा हमारा होता है तो बैंक के लिए क्या होती है, वो लायबिलिटी होती है, इसीलिए उनके वो क्रेडिट शेष में दिखाई पड़ता है। जबकि याद रखिए कि उनके डेबिट शेष में क्या दिखाई पड़ेगा, तो ये आप हमको कमेंट बॉक्स में लिखेंगे कि अगर बैंक में हमारा जो डेबिट शेष होगा सो होगा तो वो उनके लिए क्यों ऐसा होता है कि उसको डेबिट शेष डेबिट में दिखाते हैं, क्रेडिट में इसलिए दिखाते हैं क्योंकि उनके लिए हमारा जो जमा किया अमाउंट है वो है लायबिलिटी का। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। देखिए तलपट प्रकट करता ट्रायल बैलेंस डिस्क्लोजेस, ऑप्शन देखिए छूट जाने की अशुद्धियां एरर्स ऑफ अमीशन, बी लेखे संबंधी अशुद्धियां एरर्स ऑफ कमीशन, सी सैद्धांतिक अशुद्धियां एरर्स ऑफ प्रिंसिपल, डी बाकी शेष की अशुद्धियां एरर्स ऑफ बैलेंसेस। तो देखिए जो ट्रायल बैलेंस है तो ट्रायल बैलेंस में सिर्फ बैलेंसेस शो करे जाते हैं और अगर नहीं मैच करता है तो वो एरर्स ऑफ बैलेंसेज होता है। तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, D will be the right answer. Next question देखिए, तलपट बनाया जाता है पता लगाने के लिए, किस काम के लिए, balance is balance is trial balance is prepare to find out. तो ट्रायल बैलेंस किस किस काम के लिए बनाया जाता है, ऑप्शन देखिए सिद्धांत संबंधी अशुद्धियां एरर्स ऑफ प्रिंसिपल, बी लेखे संबंधी अशुद्धियां एरर्स ऑफ कमीशन, सी भूल संबंधी अशुद्धियां एरर्स ऑफ अमीशन, डी अंक गणितीय शुद्धियां अर्थमेटिकल एरर्स ऑफ ट्रायल। देखिए एक डेफिनेशन है इसकी कि trial balance is always prepared for finding out the arithmetical accuracy, यानी कि अंक गणितीय संबंधी शुद्धता को जांचने के लिए है तलपट का निर्माण किया जाता है। तो राइट ऑप्शन इसका हो जाएगा D arithmetical errors. Next question देखिए, बिल के भुगतान के लिए कितने दिन रियायती दिन के रूप में दिया जाता है, how many days are allowed as a grace for payment of bill. तो देखिए बिल के पेमेंट के लिए ग्रेस पीरियड जो दिए जाते हैं वो होते हैं कितने, तीन, और उन तीन दिनों को जोड़ करके ही जो डेज आती है उसमें तीन दिन को जोड़ करके ही बिल का भुगतान किया जाता है या प्राप्त किया जाता है या बिल का भुगतान किया जाता है। तो ऑप्शन देखिए यहाँ पर ए टू थ्री फोर फाइव, तो यहाँ पे बी ऑप्शन राइट होगा, that is three days. Next question देखिए, विनिमय बिल है, बिल ऑफ एक्सचेंज है, भुगतान देने का शर्त ही शर्त रहित आदेश and unconditional order to pay, B भुगतान देने की प्रतिज्ञा प्रॉमिस टू पे, सी भुगतान देने का दायित्व रिस्पॉन्सिबिलिटी टू पे, डी भुगतान देने का प्रमाण पत्र सर्टिफिकेट टू पे। तो जो इसमें राइट आंसर होगा वो क्या हो जाएगा, भुगतान देने का शर्त रहित आदेश। ये जो बिल, बिल, बिल्स ऑफ एक्सचेंज है इसमें कितनी पार्टीज होती हैं, इसमें तीन पार्टीज होती, कौन कौन सी, एक होता है ड्रॉअर, दूसरा होता है ड्रॉई और तीसरा होता है पेई। तो ये एक शर्त रहित यानी कि ये बिल ऑफ एक्सचेंज जो है भुगतान देने का शर्त रहित ऑप्शन यानी कि आदेश है। तो option A is the right answer.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूमि का उपयोगी जीवन काल होता है। The useful life of land is option देखिए ए स्थिर यानी कि कांस्टेंट, बी सीमित लिमिटेड, सी असीमित uh, यानी कि अनलिमिटेड, डी इनमें से कोई नहीं, नन ऑफ दीज. तो देखिए इसका जो राइट आंसर है वो है सी अनलिमिटेड। भूमि का जो समय है वो अनलिमिटेड होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बारह हजार पाँच सौ रुपए में एक संपत्ति खरीदी गई थी। जरा ध्यान से देखिएगा इसको, क्वेश्चन को, न्यूमेरिकल है। बीस प्रतिशत वार्षिक की दर से घटती शेष विधि, और घटती शेष विधि का मतलब तो रिटर्न डाउन वैल्यू मेथड, जिसको बोलते हैं डब्ल्यू डी वी या रिड्यूसिंग बैलेंस मेथड। तो कहते हैं विधि से ह्रासित होनी थी, तीन वर्षों के बाद संपत्ति का मूल्य क्या होगा। आइए इधर पढ़ लेते हैं। An asset was purchased for rupees twelve thousand five hundred and was depreciated under reducing balance method. तो डब्ल्यू डी वी बोलते हैं इसको, या रिड्यूसिंग बैलेंस मेथड बोलते हैं, या डिमिनिशिंग बैलेंस मेथड से भी डेप्रिसिएशन लगाया गया। रेट क्या है, twenty percent per annum. What is the value of the asset at the end of तीन साल बाद उसकी वैल्यू क्या होगी। देखिए शुरुआत में कितना दिया हुआ, बारह हजार पाँच सौ रुपये दिया हुआ, ठीक है। अब बारह हजार पाँच सौ में फर्स्ट ईयर में जो डेप्रिसिएशन लगाएंगे वो होगा ट्वेंटी परसेंट का, ठीक है। ट्वेंटी परसेंट का डेप्रिसिएशन कितना हो जाएगा इसका, दो हजार पाँच सौ। माइनस करेंगे कितना आ गया, दस हजार। अब दस हजार में से फिर से हम सेकेंड ईयर में डेप्रिसिएशन लगाएंगे कितना, ट्वेंटी परसेंट। अब इसका ट्वेंटी परसेंट टू थाउजेंड हो गया, कितना हो गया, ये हो गया एट थाउजेंड। अब एट थाउजेंड से भी देखिए क्या करेंगे, इसमें थर्ड ईयर पे डेप्रिसिएशन लगाएंगे, और थर्ड ईयर में डेप्रिसिएशन लगाएंगे कितना, ट्वेंटी परसेंट से। तो एट थाउजेंड का ट्वेंटी परसेंट सिक्सटीन हंड्रेड होता है, और जो बच करके यानी कि बैलेंस आएगा वो कितना आ जाएगा, सिक्स थाउजेंड फोर हंड्रेड। तो आप देख सकते हैं कि रिड्यूसिंग बैलेंस मेथड से जो डेप्रिसिएशन हमने first year, second year, third year में कैलकुलेट किया, तो जो बैलेंस हमारा कैलकुलेट होकर के आ रहा वो है सिक्स थाउजेंड फोर हंड्रेड का। और देखिए यहाँ पे ऑप्शन में नजर आ रहा होगा आपको आंसर, तो ये राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, C will be the right answer. Next question देखिए, एक संपत्ति का अपलिखित मूल्य तीन वर्षों के ह्रास के बाद दस प्रतिशत वार्षिक की दर से छत्तीस हजार चार सौ पचास है, इसकी मूल लागत क्या थी। कह रहे हैं कि फर्स्ट ईयर में, सेकेंड ईयर में, थर्ड ईयर, तीन साल घटने के बाद रेट ऑफ डेप्रिसिएशन कितना, दस परसेंट के हिसाब से घटने के बाद तीन साल के बाद की ये पूछ रहे हैं कि छत्तीस हजार चार सौ पचास है, तो आप सोचिए कि पहले तीन साल पहले इसकी क्या रेट का ये एसेट रही होगी। तो आइए सॉल्व करते हैं। क्या करेंगे, फर्स्ट ईयर में सेम here, first year में जो ये अमाउंट था कितना था पहले, छत्तीस हजार चार सौ पचास। देखिए जो छत्तीस हजार चार सौ पचास रुपये है ना, तो ये कितने, जब दस परसेंट घट गया होगा तो नब्बे के लिए रह गया हो, तो डिवाइड बाई नाइन्टी इंटू हंड्रेड कर दीजिए तो कितना हो जाएगा, ये चालीस हजार पाँच सौ रहा होगा, ठीक है। अब सेकेंड ईयर में सिमिलरली क्या करेंगे, ये चालीस हजार पाँच सौ डिवाइडेड बाई नब्बे इंटू सौ बराबर कितना हो जाएगा, फोर्टी फाइव थाउजेंड यानी कि पैंतालीस हज़ार। और उसके बाद थर्ड हो गया कि पैंतालीस हज़ार डिवाइडेड बाई नब्बे और इंटू करेंगे हंड्रेड, तो इसका आ जाएगा कैलकुलेट होकर के पचास हज़ार। ठीक है, तो आप देख पा रहे होंगे कि कैसे तीन साल बाद जो वैल्यू थी तो साल के शुरुआत में पचास हज़ार रही होगी। इसको रिकैप आप करेंगे, कैलकुलेट करेंगे तो पचास हज़ार का दस परसेंट अगर घटाएंगे तो पैंतालीस हज़ार आएगा। दूसरे साल फिर दस परसेंट घटाएंगे पैंतालीस सौ चालीस हज़ार पाँच सौ आएगा। फिर दस परसेंट घटाएंगे तो चार हज़ार पचास माइनस करेंगे तो उसका वैल्यू आएगा छत्तीस हज़ार चार सौ पचास। That is vice versa of this question. तो राइट ऑप्शन आपका समझ में आ चुका है और वो है ऑप्शन फिफ्टी थाउजेंड यानी कि B is the right answer. Next question देखिए, प्रावधान है, प्रोविजन क्या है। देखिए जो रिजर्व होता है और दो चीजें आती है, रिजर्व और प्रोविजन। तो रिजर्व और प्रोविजन दोनों ही प्रॉफिट से बनाया जाता है, प्रॉफिट से ही निकाला जाता है। This amount is set aside from the profit and loss account. But फर्क क्या होता है, देखिए प्रोविजन नॉन लायबिलिटी के लिए होता है कि लायबिलिटी तो हमारी नोन है लेकिन हमें ये नहीं पता होता तो एग्जैक्ट वैल्यू कितनी होगी, अमाउंट वो कितना होगा जिसकी लायबिलिटी बनेगी। तो ऐसी कंडीशन में हम उसको प्रोविजन कहते हैं। लेकिन अगर इन फ्यूचर के लिए हम कोई अमाउंट सेट असाइड करते हैं, अलग करते हैं, लेकिन उसके लिए किसी तरह की कोई लायबिलिटी है ही नहीं, बस ये हमें पता है कि फ्यूचर में हमारे लिए ज़रूरत होगी, उसको हम बोलते हैं रिजर्व। यहाँ पे पूछा गया कि प्रावधान क्या है, ऑप्शन देखिए लाभ का नियोजन है यानी कि an appropriation of profit, B आय के विरुद्ध प्रभार, ए चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट है, सी आधिक्य, ए सरप्लस है, डी बचत यानी कि सेविंग है। तो देखिए ये क्या है, ये आय के विरुद्ध प्रभार है, ये नियोजन नहीं है, ये आय के विरुद्ध प्रभार है, यानी कि जो इनकम है उस पर ये खर्च एक तरह से है, एक्सपेंस है। तो charge against profit is the right answer, B is the right answer. तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। अब पूंजीगत संचय का निर्माण किया जाता है। पूंजीगत संचय यानी कैपिटल रिजर्व, कैपिटल रिजर्व कैसे बनाया जाता है, इनमें से ऑप्शन देखिए लाभ से, पूंजीगत लाभों से, पूंजी से, पूंजीगत हानियों से, मिलते जुलते टर्मिनोलॉजी है। प्रॉफिट से कैपिटल प्रॉफिट, कैपिटल से फिर या कैपिटल लॉसेस से। देखिए पूंजीगत संचय ये दो चीजें होती हैं, रेवेन्यू प्रॉफिट से रेवेन्यू रिजर्व बनता है, यानी कि ऐसा बिजनेस जो कि हम अपने अपना daily day to day business करते हैं उससे जब जब प्रॉफिट होता है रेवेन्यू रिजर्व में ट्रांसफर करते हैं। जबकि कभी कभार ऐसा कोई प्रॉफिट हो जाए जो कि हमारे अपने बिजनेस से नहीं होता है, जैसे कि शेयर को फॉरफिट करने से कंपनी जो अमाउंट जब्त करती है वो शेयर फॉरफिटेड अमाउंट को कहाँ ट्रांसफर करती है, कैपिटल रिजर्व में। तो शेयर जब्त करना कंपनी का काम नहीं होता, कंपनी का काम होता है शेयर इशू करके पैसे लाना और उस प्रॉफिट से उस पैसे से लाए हुए पैसे से बिजनेस करके उसको उसके नेट प्रॉफिट को बिजनेस के यानी कि कंपनी के नेट प्रॉफिट को लोगों में, शेयर होल्डर्स में एज ए डिविडेंड बांटना। तो हम बात कर रहे थे कि कैपिटल रिजर्व कहाँ से बनता है, तो याद रखिए कैपिटल रिजर्व कैपिटल प्रॉफिट से बनता है। Option B is the right option, पूंजीगत लाभों से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ख्याति के अधिग्रहण के लिए भुगतान की गई राशि, amount paid for acquiring goodwill is. Option देखिए क्या है, ए आयगत है, कहते हैं कि जो गुडविल परचेज करते हैं तो ये क्या है, आयगत व्यय है। बी पूंजीगत व्यय यानी कैपिटल एक्सपेंडिचर है। सी स्थगित आयगत व्यय है, deferred deferred revenue expenditure. D इनमें से कोई नहीं, नन ऑफ दी। तो देखिए जो भी गुडविल आपने खरीदी है उस गुडविल की वजह से आपके बिजनेस की वैल्यू बढ़ जाएगी और इन फ्यूचर में आप ज़्यादा अर्न कर पाएंगे। ये एक तरह से जो खर्चा है वो कैपिटल नेचर का है और ये capital capital expenditure that is पूंजीगत व्यय, तो राइट ऑप्शन हो जाएगा कैपिटल एक्सपेंडिचर। अब हम आपको आयगत व्यय भी बताते चलते हैं। देखिए क्या है कि जब कभी अपने बिजनेस में आप एक्सपेंड करते हैं जिसकी वजह से बिजनेस तो मेंटेन रहता है लेकिन उससे बिजनेस का विस्तार नहीं होता है, ठीक है। जैसे एग्जांपल कह सकते हो सैलरी देना, रेंट पे करना, डिस्काउंट अलाउ करना, इंटरेस्ट पे करना, ये सब रेवेन्यू एक्सपेंडिचर आयगत व्यय के तहत आता है। इससे कोई भी बिजनेस का विस्तार नहीं होता लेकिन बिजनेस अच्छे से चलता है। दूसरा लिखा हो स्थगित आयगत व्यय। स्थगित आयगत व्यय यानी कि डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर क्या होता है कि कुछ ऐसे खर्चे होते हैं जिनमें कि दोनों के ही गुण मिल जाते हैं, यानी कि ये रेवेन्यू एक्सपेंडिचर का भी और कैपिटल एक्सपेंडिचर का। ऐसे आयगत व्यय जिनका लंबे समय तक लाभ का फायदा, जिनका खर्च का फायदा लंबे समय तक वर्षों तक होता रहेगा, ऐसे एग्जाम्पल होते हैं। उनमें से एक एग्जाम्पल है एडवर्टीजमेंट का। अगर हैवी एक्सपेंसेस हो गए एडवर्टीजमेंट पे तो लंबे समय तक उसका फायदा मिलता रहेगा, कई वर्षों तक आने वाले अकाउंटिंग पीरियड तक, इसलिए वो डिफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर का ही एक एग्जाम्पल है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन आयगत व्यय है, which of the following is revenue expenditure. तो ऑप्शन देखिए, संयंत्र और मशीनरी के क्रय पर भाड़ा दिया है। याद रखिए आप, कोई भी ऐसा बिजनेस, कोई भी बिजनेस के लिए खरीदा हुआ संयंत्र, मशीनरी, कैपिटल एक्सपेंडिचर और उस पर लगा हुआ रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, यानी कि नई बिल्डिंग बना रहे हैं, नई बिल्डिंग की पेंटिंग आप करा रहे हो, ये रेवेन्यू एक्सपेंडिचर नहीं होगा, ये कैपिटल एक्सपेंडिचर होगा। <coughs> नया मशीनरी लगा रहे हो उस पर दिया गया वेजेस, ये रेवेन्यू एक्सपेंडिचर नहीं होगा, ये कैपिटल एक्सपेंडिचर होगा। लेकिन वहीं कोई ऐसा खर्चा जो कि आप साल दर साल करा रहे हो पुराने को, जैसे कि नया हर बार की रिपेयरिंग या हर बार की व्हाइट वॉशिंग, तो ये खर्चे जो सालाना होते हैं, ईयरली बेसिस पे होते हैं, ये रेवेन्यू एक्सपेंडिचर का एग्जाम्पल है। और यहाँ पूछा गया कि इनमें से कौन सा रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। तो देखिए, एक संपत्ति के अधिग्रहण है तो विधिक व्यय, legal expenses paid to acquiring. देखिए प्रॉपर्टी आप पहली बार खरीद रहे हो, उस पर लिया गया, खर्च किया गया विधिक व्यय, ये भी कैपिटल एक्सपेंडिचर ही होगा। कारखाना भवन का वार्षिक रंगाई, ये जो एग्जाम्पल है ये रेवेन्यू एक्सपेंडिचर का है। और कार्यशील पूंजी की आवश्यकता को कम करने हेतु किया गया व्यय, expense incurred to reduce working capital requirement. तो यहाँ पे जो राइट आंसर होगा वो होगा सी।
दैट इज यहाँ पर सी ऑप्शन राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, और ये हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन है। कंप्यूटर विश्वास दिलाता है, कंप्यूटर इंश्योर्स अशुद्धहीन क्रियाएं, errors of the operation, B विश्वसनीय क्रियाएं, रिलायबल ऑपरेशन, सी दोनों बोथ, इनमें से कोई नहीं। तो देखिए कंप्यूटर क्या है, विश्वास दिलाता है कि जो अशुद्धहीन क्रियाएं हैं उनको भी ये सही करता है और विश्वसनीय क्रियाएं ये होती हैं। तो यहाँ पर सी यानी कि दोनों ही राइट आंसर होगा, C will be the right option. So so, ये तो थे 30 क्वेश्चन, लेकिन अगर आपको आज के इस सेशन को देखने से लगता है कि हम आपकी तैयारी में हेल्पफुल हो सकते हैं तो आप हमारे कोर्सेज को परचेज करने के लिए हमारे ऐप पे जाएंगे, ऐप सेक्शन में देखेंगे, स्टोर पे जाएंगे तो MPTET के लिए कोर्स रखे हुए बहुत ही बहुत ही कम प्राइसेस पर हैं, आप उन्हें देख सकते हैं। तो so these were the 30 questions for this, hoping that you have understand very well. Thanks for watching.
Now, students can enjoy online mode of digital learning with official app of Pankaj Commerce Classes available in Play Store.